हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से welcome है। और आज मैं आपको गुड़हल के प्लांट के बारे में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन कि हमारे पौधे के पत्ते बहुत ज़्यादा पीले पड़ते हैं, पत्ते झड़ जाते हैं तो पौधा बढ़िया नहीं लगता है। इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगर आप अच्छी क्वालिटी के बीज लेना चाहते हो विंटर के इंपोर्टेड क्वालिटी के, तो आप वेबसाइट गार्डन दोस्त डॉट कॉम पर जाके परचेज़ कर सकते हो। आपको सभी तरह के बीज वहाँ पर मिल जाएंगे। अगर मैं दोस्तों बात करूं गुड़हल के पौधे के बारे में, ये ज़्यादातर समस्या हर एक पौधे में आती है और बहुत सारी जो चीज़ें हैं इसके पीछे रहती हैं जो इसका कारण होती हैं। जो गुड़हल का पौधा है दोस्तों, अक्सर दो वैरायटीज़ में पाया जाता है। आपने सुना होगा, एक ग्राफ्टेड गुड़हल होता है और एक हमारे पास नॉर्मल नॉन ग्राफ्टेड होता है, जिसको हम काफ़ी बार देसी या पुणे हिबिस्कस का भी नेम दे देते हैं। जो हमारे पास ग्राफ्टेड गुड़हल होता है उसके पत्ते नॉर्मली बहुत ज़्यादा कम होते हैं, क्योंकि एक तो वो हमारे टेम्परेचर में जो अगेंस्ट अपने फेवरेबल टेम्परेचर में रहता है, काफ़ी जगह पे ये चीज़ होती है। मेरे जो ग्राफ्टेड पौधे हैं ये फूल बहुत अच्छे से देते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, कोई दिक्कत नहीं आती है, पर हमेशा उसके पत्ते कम ही रहते हैं। पर उसके अलावा भी एक प्रॉब्लम हो जाती है कि पौधे में जो पत्ते हैं बिल्कुल भी नहीं रहते, ना ही उसकी बर्ड्स खिलती हैं और पौधा बिल्कुल सूखा सूखा सा लगता है। उसका सबसे पहला जो कारण होता है वो है हमारे पौधे में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और मेजर न्यूट्रिएंट्स की कमी। अभी आपको काफ़ी लोगों को पता होगा कि हम एनपीके अपने पौधे पे स्प्रे करते हैं। उसका जो मेन कारण होता है, जो पौधे को ज़्यादा मात्रा में न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं, एलिमेंट्स चाहिए होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाशियम, वो पौधे को मिल सके। ये चीज़ दोस्तों काफ़ी चीज़ों पे डिपेंड करती है। जैसे अप-, अगर आपने मिट्टी अच्छी बनाई है, अगर वो उस चीज़ों को होल्ड करने में अच्छी है तो आपका पौधा हरा भरा रहेगा। अगर आपकी जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा रफ है, उसमें सिर्फ आपने सैंडी सॉइल डाल रखी है पोरोसिटी के लिए, कोई ना आपने खाद डाली है, ना ही कोई आपने कोई और चीज़ डाली है, उस वक्त भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। या फिर आप इसमें फर्टिलाइज़र बढ़िया से नहीं डाल रहे हो, जो फर्टिलाइज़र इसको डालना चाहिए वो आप बिल्कुल भी नहीं दे रहे हो। गुड़हल का जो पौधा है ये एक हैवी फीडर प्लांट है, इसके लिए हम फर्टिलाइज़र है वो हम टाइम टू टाइम देते रहें तभी ये अच्छे से ब्लूम करता है। इसके लिए जो हम सबसे पहला जो इसमें फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं वो केमिकल है N P K nineteen nineteen nineteen. ये दोस्तों हर एक जगह पे बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाती है। नर्सरीज़ में भी आपको ये एन पी के इक्वल प्रपोर्शन वाली मिल जाएगी जो हम गुड़हल के पौधे में डाल सकते हो। डालने के लिए दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, अगर आप इसका स्प्रे बनाओगे, जैसे इसको स्प्रेयर में एक लीटर एक टीस्पून पानी में डालोगे तो उसके साथ जो पौधे को आप स्प्रे करोगे 20 दिन बाद आपके पौधे में बहुत हरी भरी ग्रोथ रहेगी और आपका पौधा बिल्कुल भी मरेगा नहीं। दूसरी चीज़ जो ज़्यादातर मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ कि एप्सम सॉल्ट होता है। जो एप्सम सॉल्ट होता है इसमें मैग्नीशियम होता है। जो मैग्नीशियम है हर एक पौधे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर पत्ते पीले पड़ रहे हैं या फिर पौधे में अच्छे से फूल नहीं आ रहे हैं, उसके लिए भी ये पौधे में जो डालना ज़रूरी रहता है। अगर आपके पास एप्सम सॉल्ट नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। नॉर्मल जो आपके पास एन पी के है twenty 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 nineteen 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 equal proportion वाली, वो आप अपने पौधे में 20 दिन बाद एक लीटर पानी में एक टीस्पून दे सकते हैं।
और ये दोस्तों आप देख सकते हो हमारे पास दूसरा ऑर्गेनिक मेथड है। अगर आप केमिकल नहीं यूज़ करते उस वक्त आप वर्मी कंपोस्ट होती है उसको डाल सकते हो। जो वर्मी कंपोस्ट है ये बढ़िया क्वालिटी की लें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि काफ़ी लोग इसकी सस्ती के चक्कर में बहुत बेकार क्वालिटी की ले लेते हैं। जैसा आपको रिजल्ट चाहिए पौधे में नहीं मिलता है, जिसका यही कारण होता है कि वर्मी कंपोस्ट अच्छे से डिकम्पोज नहीं होती और इसमें जो वॉर्म का जो वेस्ट होता है वो बहुत ज़्यादा कम होता है। जो केचुए की जो खाद होती है, जो केचुए का वेस्ट है वो बहुत ज़्यादा कम रहता है, इसलिए भी ये चीज़ हो जाती है। अभी अगर आप दोस्तों देखोगे जो मेरे पास ये पौधे हैं, इनमें दूसरा कारण मैं आपको बताता हूँ। मैंने इन पौधों में जो मिट्टी है आप देख सकते हो सूखी पड़ी है, इसमें मैंने पानी कल नहीं डाला था क्योंकि मैं भूल गया था शाम को, जो कि सबसे बड़ी वजह बनती है। अगर आप इसमें अच्छे से पानी नहीं डालोगे या फिर आपका पौधा बहुत ज़्यादा समय के लिए सूखा रहेगा तो इसके जो पत्ते हैं बहुत जल्दी से नीचे को झुकने शुरू हो जाते हैं। पहले दिन आपको दिखेगा थोड़े-थोड़े से ये पीले पड़ेंगे और दूसरे दिन आपको बिल्कुल इसके जो पत्ते हैं पीले देखने को मिल जाएंगे और तीसरे दिन जाके ये झड़ जाएंगे। मैं आपको अभी एग्जाम्पल के साथ दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास तीन तरह की मिट्टी है। ये दोस्तों जो हमारे पास पहली सॉइल है ये बिल्कुल सूखी है, आप देख सकते हो। अगर हम इसको देखें कि पूरी तरह से ये सूख सूखी हुई है, नीचे को भी जल्दी से चले जाती है। ऐसी जो मिट्टी है ये भी गुड़हल के लिए नहीं अच्छी रहती है क्योंकि इसमें मॉइस्चर कम है, जिसके कारण जो आपके पौधे के जो पत्ते हैं पीले पड़ सकते हैं और आपका पौधा सही स्टेट में फ्लावरिंग नहीं करेगा। अभी आपको मैं दूसरी मिट्टी दिखाता हूँ जिसमें हल्का सा मॉइस्चर है, ना ज़्यादा डैम्प है ना ज़्यादा सूखी है। और ऐसी जो मिट्टी है दोस्तों हर एक पौधे के लिए, चाहे गुड़हल हो चाहे गुलाब हो चाहे कोई भी पौधा हो, उसके लिए बनानी चाहिए, जिसमें जो मॉइस्चर है बहुत लिमिटेड मात्रा तक रहे, जितना हमारे पौधे को चाहिए होता है। इसमें ना कोई आपके पौधे में फंगस लगती है, ना कोई आपके पौधे में येलोनेस आती है, पौधे हमेशा सही रहते हैं। और ये हमारे पास तीसरी मिट्टी जिसमें जो पानी है बहुत ज़्यादा स्टोर हुआ पड़ा है और अगर हम इसको निकालने की कोशिश करें ये निकलती नहीं है। ऐसी ही जड़ों के साथ होता है। जड़ों जड़ों में क्या होता है, ऑक्सीजन नहीं जाती है और हमारा जो पौधा है रूट फंगस ले लेता है, या फिर वो ओवर वाटरिंग के साइन जैसे पत्तों को गिराना या फिर उसके जो फूल हैं वो गिर जाना, ऐसे साइन शो करने शुरू हो जाता है। इसके कारण जो हमेशा आप जो मिट्टी है उसको सेमी मॉइस्ट रखें, ना ज़्यादा गीली रखें ना ज़्यादा सूखी रखें, जिसके साथ जो पौधा है बहुत बढ़िया तरीके से बढ़ता रहेगा। अभी आपको मैं तीसरी में अपनी गलती दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो जो ये वाला पौधा है इसमें मैंने लगातार फर्टिलाइज़र डाला था क्योंकि मैं दो चार वीडियोस बना रहा था, बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की थी, जिसके कारण मुझे नहीं पता चला कि एक ही पौधे में मैं फर्टिलाइज़र डालता जा रहा हूँ, जिसके कारण जो क्या हुआ, पौधे में जो नए नए पत्ते आने लगे हैं वो भी पीले होने शुरू हो गए हैं क्योंकि इसमें ओवर फर्टिलाइज हो गया है। अभी इस चक्कर में दोस्तों हमें क्या करना है कि पौधे को 25 दिन के लिए कोई भी खाद या कोई भी मटेरियल ऐसा नहीं देना है। सबसे पहले हमें जो इसमें एक्सेस फर्टिलाइज़र है ये निकालना होगा, जो अपने आप ही जब इसको पानी लगता है वो नीचे से निकल जाता है और आपका पौधा जल्दी से जल्दी जो ओवर फर्टिलाइज से फ्री हो जाएगा और उसके बाद आप कोई भी फर्टिलाइज़र इसमें डाल सकते हो। ऐसे करने के साथ दोस्तों आपका जो पौधा है हमेशा हेल्दी रहेगा और इसमें ज़्यादा जो ओवर फर्टिलाइज भी आपको नहीं लगेगा।
और एक चीज़ और दिखा देता हूँ दोस्तों, अगर आपके पौधे में पानी रुकता है तो नीचे से ड्रेनेज होल देखें। जो मेरे वाले पौधे हैं ये थर्मोफॉर्म गमलों में लगे हुए हैं, जहाँ पे कम से कम 10 या 12 होल होते हैं। अगर आपके सीमेंटेड पॉट्स में लगे हुए हों उसमें जो नीचे वाला ड्रेनेज होल है वो थोड़ा सा बड़ा रखें, क्योंकि पौधा है जब भी ओवर वाटरिंग होती है या फिर ज़्यादा पानी बारिश होने के कारण जमा हो जाता है, उसको निकास के लिए भी एक चीज़ चाहिए होती है। सो उसके लिए ड्रेनेज होल भी प्रॉपर रखें, जिसके साथ जो गुड़हल का पौधा है आपको बहुत बढ़िया तरीके से बढ़ेगा और इसमें पत्ते भी पीले नहीं पड़ेंगे। इसके साथ दोस्तों जो आपके पौधे हैं बिल्कुल भी पीले नहीं पड़ेंगे और पौधे में जो बर्ड फॉर्मेशन है वो भी अच्छी रहेगी। काफ़ी बार ये होता है जो ग्राफ्टेड पौधे होते हैं हम ज़्यादा धूप में रख देते हैं, या Hibiscus के बहुत सारे जो पौधे हैं डायरेक्ट धूप लेते हैं 8 से 12 घंटे की, उसमें भी पत्ते पीले होने शुरू हो जाते हैं। उसके लिए अगर आपने देखना है, चेक करना है, अगर आपके पौधे को धूप ओवर मिल रही है, ज़्यादा मिल रही है, उसके लिए इसको हफ्ता भर सेमी शेडेड एरिया जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा 6 घंटे की धूप आए और कम से कम 5 घंटे की धूप आनी चाहिए, 5 से 6 घंटे के बीच में आपको वहाँ पे रखना है। और आप देखें अगर उसमें सही हो रही है ग्रोथ तो आप ऐसा मेंटेन करें, वहाँ प्लेस पे रखें और आपका पौधा सही रहेगा। ऐसे ही दोस्तों अगर आपको कोई और प्रॉब्लम है गुड़हल के रिगार्डिंग या फिर कोई और प-, प-, प्लांट के रिगार्डिंग, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर वीडियो बनाने वाली हुई तो मैं वीडियो बना दूंगा, अगर आपको ऐसे ही बता दूंगा कमेंट सेक्शन में उसका solution. So thank you for watching and do not forget to like, share and subscribe my YouTube channel and also click the bell icon to get regular updates from my YouTube channel. Thank you so much for watching.